ओम नमः शिवाय शिव भक्तों का सर्वाधिक प्रिय मंत्र है। भगवान शिव का ये मंत्र बहुत ही सरल है, पर जितना ये सरल दिखता है ये उतना ही प्रभावशाली भी है। अगर आप प्रतिदिन बस ये मंत्र ही बोलते हैं तो आपके जीवन में जो बदलाव आएगा वो खुद आपके लिए भी अविश्वसनीय होगा। तो चलिए आगे वीडियो में जानते हैं कि ॐ नमः शिवाय मंत्र का जाप करने से आपको क्या-क्या प्राप्त होता है। इस मंत्र का जाप सबसे शक्तिशाली मंत्रों में से एक क्यों माना जाता है। पर उससे पहले जय भोलेनाथ दोस्तों, मैं मंजू कुमार अपने Shiv Parivaar चैनल में आप सबका दिल से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा। और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नई नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और सेअर करना नहीं भूलिएगा। मित्रों, ना, मा, सी, वा, या ये पांच अक्षर पांच तत्वों को इंगित करते हैं: पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और ईथर। और भगवान शिव इन पांचों तत्वों के स्वामी हैं। जबकि ओम ब्रह्मांड की ध्वनि है। ओम का अर्थ है शांति और प्रेम। तो पर्यावरण में पांचों तत्वों के सामंजस्य के लिए ओम नमः शिवाय का जाप किया जाता है। इस मंत्र का जाप आप जब प्रतिदिन निरंतर करते हैं तो आपको क्या-क्या प्राप्त होता है, तो उसमें सबसे पहला जो चीज़ आपको प्राप्त होता है वह है भगवान शिव की विशेष कृपा आपको मिलती है। क्योंकि इस मंत्र का जाप करने से स्वयं भगवान शिव आपसे जुड़ जाएंगे और उनकी आपके ऊपर विशेष कृपा होगी। जिस पर भी भगवान शिव की विशेष कृपा हो जाती है उसे वो हर चीज़ मिल जाती है जिसकी उसने कल्पना भी न की हो। भगवान शिव की दर्शन आपको स्वप्न के माध्यम से दिखाई देना शुरू हो जाता है। मंदिर, शिवलिंग, शिवालय ये सब आपको स्वप्न में दिखने लग जाते हैं। तो आप समझ जाइएगा कि भगवान शिव की असीम कृपा आपको मिल रही है। दूसरा, ओम नमः शिवाय का प्रतिदिन जाप करने से आपकी अकाल मृत्यु टल जाती है, क्योंकि भगवान शिव कालों के काल महाकाल हैं और मृत्यु भी इनके अधीन है। तीसरा, आपका तनाव और नकारात्मक विचार खत्म होने लगते हैं जब आप इस मंत्र का उच्चारण करते हैं।
ओम नमः शिवाय बोलने से आपको सकारात्मक ऊर्जा मिलती है और मन शांत रहता है। जिसका मन शांत रहता है वो हर एक काम अच्छे से करता है। मान्यता है कि इस मंत्र का उच्चारण करने से हर तरह की बाधाएं दूर होती है। चौथा, आप अपने काम वासना पर नियंत्रण करने लगते हैं। आजकल कुछ ऐसे लोग हैं जिनका अपने काम वासना पर नियंत्रण बिल्कुल नहीं होता है और वो ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिसका खामियाजा उन्हें ज़िंदगी भर उठाना पड़ता है। काम वासना के कारण वो ईश्वर से दूर हो जाते हैं, पर ओम नमः शिवाय मंत्र के जाप से वो व्यक्ति धीरे धीरे अध्यात्म की तरफ खींचता है और उसका मन अच्छे कर्मों में लगता है। साथ में वो अपना काम वासना को नियंत्रण में करना सीख जाता है। पांचवा, भगवान श्री राम और हनुमान जी की कृपा भी भगवान शिव के साथ आपको मिलने लगती है इस मंत्र के निरंतर जाप से। छठा, परमानंद की अनुभूति का अनुभव आपको मिलता है जब आप इस मंत्र का रोज जाप करते हैं। आपका मन शिव भक्ति में इतना डूब जाता है कि आप ज़्यादातर समय प्रसन्न ही रहते हैं। आपको बिना कारण ही अच्छा महसूस होता है और जो भी आपके आसपास है उसकी ज़िंदगी भी खुशियों से भर जाता है। सातवां, अपनी बात दूसरों के सामने रखने का आत्मविश्वास इतना ज़्यादा आप में बढ़ जाता है कि आप निसंकोच अपने मन की बात दूसरों के सामने रख सकते हो। आठवां, जो भी बुरे ग्रह गोचर हैं आपके ऊपर, उनका प्रभाव भी धीरे धीरे कम हो जाता है। इस मंत्र जाप से काम, क्रोध, घृणा, मोह, लोभ, भय, विषाद आदि सब खत्म हो जाता है। ओम नमः शिवाय का मंत्र जप से व्यक्ति में साहस और उत्साह पैदा होता है। अब बात आती है कि इस मंत्र का जाप कैसे करें, कब करें और कितनी बार करें। तो यह मंत्र सुबह के समय किया जाता है। सुबह नहा धोकर पूजा स्थान पर इस मंत्र का जाप करना अच्छा माना जाता है। आप इस मंत्र का जाप 108 बार कर सकते हैं। वैसे पूजा पाठ तो अपनी भाव और श्रद्धा पर निर्भर है। आप इस मंत्र का जाप कभी भी कर सकते हैं, कितने बार भी कर सकते हैं, पर सच्चे मन से कीजिए। भगवान भोलेनाथ आप पर और आपके पूरे परिवार पे अपनी कृपा बनाए रखे, इसी कामना के साथ फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय भोलेनाथ।